के जैसी। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज की क्लास का मेन चीज क्या है। आज शिक्षक दिवस है। कौन सा दिवस है मुन्ना? ठीक है, अब एक चीज बताओ, आज है इंडिया का शिक्षक दिवस, वर्ल्ड TEACHER'S DAY कब होता है? पांच अक्टूबर, पूरे एक महीने बाद। कब होता है? पांच अक्टूबर को, एक महीने के बाद। ठीक। एक संस्कृत का एक श्लोक है, गुरुर शुश्रूषया विद्या पुष्कलेन धनेन वा अथवा विद्या विद्या चतुर्थ कम नव साधने। एक बार बोलोगे मेरे साथ? गुरुर शुश्रूषया विद्या, सुसु सुसु नहीं करना भाई। <laughs> गुरुर शुश्रूषया विद्या पुष्कलेन धनेन वा अथवा विद्या विद्या चतुर्थ कम नव साधने। देखो ये वो भाषा है जो आजकल की तो भाषा है नहीं कि ले भाई आज गुरुजी का जी करा, गुरुजी ने संस्कृत बना दी। आएंगे सर, थोड़ी देर में आएंगे। ठीक है, मैं तो बस एक भूमिका बांध रहा हूं, बाकी काम तो सर का ही है। ठीक है, इसका क्या मतलब है मुन्ना, कोई बताएगा? जो मैंने श्लोक बोला है इसका क्या मतलब है? जो पुराने वेद शास्त्र उसमें लिखा गया है विद्या प्राप्ति के तीन ही साधन है, और मेरे हिसाब से ये बात आज भी रिलायबल है। पहला, गुरु शुश्रूषया विद्या। शुश्रूषा अगर गुरु की सेवा में, उसके शरण में जाने से, यानी विद्या मिलेगी गुरु की शरण में जाने से। दूसरा, पुष्कलेन धनेन वा, यानी विद्या में धन लगाने से। भाई आप नई चीज पढ़ रहे हो, नई किताब पढ़ रहे हो, चाहे कुछ भी हो, कोचिंग ही ले रहे हो, आप विद्या में धन लगा रहे हो तो आपको विद्या में। तीसरा है अथवा विद्या विद्या, यानी विद्या मिलती है बांटने से। क्या करने से? भाई एकमात्र दुनिया का यही एक ऐसा धन है जो बांटने से बढ़ता है, इसमें कोई गलती नहीं है। आप आज वहां बैठे हो, अगर आपको किसी को उठा के कल से कहना भाई कल से पढ़ाना शुरू करना है, तो आपका अभी जो दिमाग है ना सीधा दस गुना दिमाग हो जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा बच्चा क्या कुछ भी पूछ सकता है, तो आगे क्या अपने आप को क्या करना है, तैयार करना है। समझ गया? चतुर्थ कम नव साधन, यानी चौथा कोई साधन नहीं है। आज भी यही है, आप देखोगे। समझ में आया? क्या समझा हर्ष? हाँ चलो ठीक है। अच्छा, इसके लिए आपकी एजुकेशन की बात है, एजुकेशन में आपको कुछ भी सीखना है उसके लिए साइकोलॉजी के एक वो है, वो क्या मनोवैज्ञानिक है, उसका नाम है थॉर्नडाइक। क्या नाम है? थॉर्नडाइक ने शिक्षा के तीन नियम दिए हैं। आपको कुछ ना भी आता हो, भाई होता है ना भाई हम सर ये समझ में ना आ रहा, वे तीन नियम अप्लाई करो आपका सब कुछ पार बोल लगा। चाहे आप चपड़ासी की नौकरी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आईएएस की तैयारी कर रहे हो, नियम उसके तीन है। पहला नियम क्या है, कोई बता सकता है?
लॉ ऑफ रेडीनेस, पहला नियम क्या है? यानी अपने आप को तैयार करना। हिंदी में कहते हैं तत्परता का नियम। क्या कहते हैं? आपको जो करना है, आज जितने बच्चे बैठे हैं वो जिस चीज की तैयारी कर रहे हैं, क्या वो वाकई में वो बनना चाहते हैं, या कोई माँ बाप के दबाव में बैठा है, कोई नू है कुछ नहीं तो कुछ और सही, तू नहीं तो कोई और सही, कोई और नहीं तो कोई और सही, लाखों हसीना इस दुनिया में, तू अकेली तो नहीं। ऐसा तो कोई नहीं बैठा ना। सब ये है ना कि मेरे घर मतलब मेरी इच्छा है, मैंने वो करना है तो वो करना है। वही बच्चे है ना, जो माँ बाप के दबाव वाला बच्चा है, कृपया करके वो आराम करे। जिसको अपने जीवन खुद करना है, माँ के सपने, पिता की मेहनत को सब पूरा करना है, अपना सामर्थ्य दिखाना है, कृपया वही सेंटर पे आए। <laughs> चलो भाई, इतना समझ में आ गया। बस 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 बस। तो पहला क्या था? लॉ ऑफ रेडीनेस। आप वाकई में जो करना चाहते हो और आप उसके लिए खुद तैयार हो, तैयार होके आए हो मन से, तो भाई इस दुनिया का कोई आदमी आपने पीछे नहीं रख सकता। समझ रहे हो? हाँ, कुछ नू है जो गरीब ये बात, अरे मेरे लाल मुन्ना सुन ले बात। <laughs> अगर कोई तैयार नहीं है तो उसके आगे चाहे आप लाख करोड़ ही कोचिंग दवा दो, वो कभी कामयाब नहीं होगा। दूसरा क्या है? लॉ ऑफ प्रैक्टिस, यानी जिस चीज की आप बार बार प्रैक्टिस करोगे ना, वो क्या था, रसरी आवत जावत सलपत पड़त निशान, यानी वो होता नहीं, जब कुएं में रस्सी से पानी खींचते हैं तो उस रस्सी वो पत्थर को भी काट देती है। यानी कर क्या रही है वो, प्रैक्टिस कर रही है बार बार। आप प्रैक्टिस करोगे आपके लिए सब आसान हो जाएगा। इस दुनिया में कुछ भी काम है, चाहे आपको कुछ पेपर पास करना है, चाहे ब्याह के बाद अपना घर मैनेज करना है, ये सब स्किल है। क्या ये, क्या ये पुराने शास्त्रों में इनको कलाएं कह देते थे। कृष्ण भगवान कितनी कला संपूर्ण थे? सोलह कला संपूर्ण। हनुमान जी बारह कला संपूर्ण, राम जी चौदह कला संपूर्ण। Art of living, art of talking, art of leadership, ये बहुत सारी कलाएं होती थी। आज भी वही है, सब कला है। और कला की हो, कोई भी स्किल हो, कैसे कामयाब हो गए? प्रैक्टिस से। तीसरा नियम क्या है? लॉ ऑफ इफेक्ट। क्या है? अगर आपकी तत्परता अच्छी है, आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, तो आपने इफेक्ट कैसे मिलेगा? अच्छा। और एक बार छोटी छोटी सीढ़ी आप चलते चले गए तो कहाँ चले जाओगे? आगे तक चले जाओ। इतना समझ में आया? चलो भाई, वेरी good. और बस मेन बात तो यह है, अभी सर आ गए सत्य प्रकाश सर, वो सारी बात कंटिन्यू करेंगे। मेरी तरफ से यह है, अगर एक पुल खराब हो जाए तो कुछ हानि होती है, डॉक्टर खराब होते हैं तो कुछ लोगों को जल्दी इंद्र देवता के पास पहुंचा देगा, लेकिन एक शिक्षक खराब हो जाए तो पूरा देश खराब हो जाता है। इस चीज का ध्यान रखो। शिक्षक यहाँ वो ही नहीं जो यहाँ खड़ा है, आप खुद किसी के लिए आदर्श हो। अपने छोटे भाई बहन की तरफ देखना।
उस पड़ोसी की तरफ देखना जो अपने बच्चों को कहेगा देख फलाना लड़का लग गया उससे सीख, समझ रहे हो? शिक्षक का मतलब आदर्श। तो ठीक है सत्य प्रकाश सर, आप दो लाइन हम आपसे। ये सत्य प्रकाश सर है भाई, बहुत सारे पीसीएस, आईएएस सब कुछ क्वालिफाई, दरोगा, तहसीलदार, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जो इनका पास नहीं हो, छोटे से छोटा से बड़े से बड़ा।
लाइव चल रहा है? रिकॉर्डिंग, अच्छा ठीक मैं डाल दूँ। कैसे हैं सभी? नमस्कार सभी को। आज क्या है? teacher day, अध्यापक दिवस। कब क्यों मनाया जाता है? किसी ना किसी का जन्मदिन है और वो है हमारे पहले उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। किसी भी दिवस को मनाने के लिए जरूरी होता है कि हम उनकी उपयोगिता को जानें, उनका महत्व जानें, ये सबसे जरूरी है। बहुत सारे शिक्षक हैं, बहुत शिक्षक हुए हैं, बड़े-बड़े विद्वान हुए हैं, तो किसी ना किसी के जन्मदिन पे तो मनाना ही था। और डॉ-, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन आप जानते हो इतने विद्वान थे कि वो शिक्षा से भी जुड़े हुए थे और बाद में वो हमारे उपराष्ट्रपति भी बने हैं। 5 सितंबर को उनका जन्म हुआ। तो मैं <clears throat> ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा, सारी बातें सर ने बता दी हैं, आपको अच्छे से समझ में आ गई हों। मैं थोड़ा सा बस बता रहा हूँ आपको। शिक्षक की भूमिका हमारे परिवार से ही शुरू हो जाती है। आप अपने शिक्षक को पहचानिए कहाँ से शुरू हो गई है। तो सबसे पहला शिक्षक कौन है हमारा? माँ। जिसने हमें जन्म दिया है वो हमारा पहला शिक्षक होता है। काफी समय हम कुछ नहीं जानते, कुछ चीजें हम पहचानते नहीं हैं, कौन अपना है कौन पराया है, सिर्फ माँ को पहचानते हैं। छोटा सा बच्चा भी पैदा हुआ, उसे किसी की गोदी में दे दो, वो चुप नहीं होगा, और जैसे ही अपनी माँ की गोदी में आएगा चुप हो जाएगा। तो हम भाषा, पहला अक्षर माँ सिखाती है हमें पूरा। पापा करके पापा सीख जाते हैं, मामा करके मामा सीख जाते हैं। तो हमारा पहला शिक्षक हुई हमारी माँ है, हमारी पहली शिक्षक।
उसके बाद में पिताजी का रोल आता है और फिर जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है स्कूल में पहुंचा, तो आपके जो फर्स्ट क्लास में एल के जी यू के जी में जो भी शिक्षक रहे हैं, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते गए बहुत सारे शिक्षक आपके जीवन में आए। और आज जो आप इस स्थिति में बैठे हुए हो, जो दुनिया को बदलने चले हो, आप अपने आप को बदलने चले हो, इस संसार को बदलने की हिम्मत आपके अंदर आई है, तो वो उन्हीं शिक्षकों की बदौलत है जिन्होंने आपको खड़ा होना और बोलना सिखाया है। समझ रहे हो ना आप? आपके अंदर जो कुछ भी है, आपने जो कुछ सीखा है उन शिक्षकों की बदौलत सीखा, लेके मां से लेकर के पहले शिक्षक से लेकर और आपने जो पढ़ाई पूरी की है उस तक। आज भी आप आगे जाएंगे, आपको और शिक्षक उपलब्ध हैं। जीवन के क्षेत्र बदल जाते हैं, कोई क्रिकेटर बन जाता है, कोई कबड्डी खेलता है, कोई शिक्षक बन जाता है, कोई वैज्ञानिक बन जाता है। आगे भी हम उस चीज को सीखते रहते हैं। तो शिक्षक का रोल इतना बड़ा है कि आपको मैं छोटे से बात में बता दूं, कबीरदास जी ने कहा है, क्या कहा है कबीरदास जी ने? नहीं पता किसी को। गुरु गोविंद दो खड़े काके लागो पाए, बलहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। गुरु और गोविंद का मतलब है ईश्वर। अलग अलग मजहों में ईश्वर को अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। हिंदू भगवान कहते हैं, मुसलमान अल्लाह कहते हैं, और अन्य धर्म वाले किसी और नाम से पुकारते हैं। अगर वो आपके साक्षात खड़ा है ईश्वर और एक तरफ आपका गुरु खड़ा है, तो कबीरदास जी कहते हैं कि मैं अपने गुरु के पैर लगूंगा, भगवान के नहीं। भगवान के बाद में लगूंगा। पहले किसके पैर लगूंगा? गुरु के। क्योंकि गुरु ने ही मुझे सिखाया है ये दुनिया क्या है, सत्य और असत्य क्या है, गलत सही क्या है। और ये भगवान जी जो खड़े हैं ना बराबर में, ये भी ईश्वर है या नहीं, किसने बताया है? गुरु जी ने ही बताया है। तो आप गुरु की महिमा यहां से जान सकते हो। आजकल का ट्रेंड बन गया है, गुरु जी भी थोड़े थोड़े बदले हैं, थोड़ा जीन्स टी शर्ट में आते हैं, पहने हुए मैं कमेंट नहीं कर रहा, कल्चर को भूल गए हैं, आपको और तरीके के मिलते हैं। लेकिन जो गुरु की जो भूमिका है, आप इस वाक्य से अच्छे से समझ चुके होंगे कि गुरु की हमारे जीवन में क्या भूमिका है। दोबारा उन्होंने कहा है, जैसा मैंने पहले आपको बता दिया है, कि गुरु कुमार शिष्य कुंभ है। गुरु कुम्हार शिष्य कुंभ है, गड़गड़ काटे खोट, अंतर हाथ सहार दे बाहर मारे चोट। यह आपने पहले पढ़ा होगा, सुना होगा। हम जैसे जैसे पढ़ते आए हैं तो इसकी गुरु की महिमा बहुत अच्छे से बताई गई है।
हमारे अंदर बहुत सारी कमियां होती हैं, बहुत सारी कमियां आ जाती हैं जो हमारे आगे चल के जीवन को तबाह कर सकती हैं, परेशानी में डाल सकती हैं। हमारा लक्ष्य जो है अपना जीवन का भटक सकते हैं। इसी प्रकार से हमारा गुरु जो है उसको दूर कर देता है। जैसे कुम्हार जब बर्तन बनाता है तो अंदर से हाथ लगाता है उस बर्तन में, क्या करता है? हाथ लगाता और बाहर से उसको आकार देता है, चोट मारता है उस पर, कहीं से टेढ़ा लग रहा है यार, ऐसे सीधा। इसी प्रकार गुरु जो होता है वो शिष्य की सारी खामियों को बाहर निकाल देता है और उसके अंदर सिर्फ अच्छा ही रह जाती है। अच्छा इंसान अपने भविष्य को जानता है कि उसे क्या करना है, अपने कर्मों को पहचानता है उसे क्या करना है, और वो किसकी मदद से जानता है? गुरु की मदद। समझ रहे हो ना? तो आज जो शिक्षा का थोड़ा सा उद्देश्य बदला हुआ है, आपको लगेगा कमाई का साधन बना लिया है। क्या बना लिया है? थोड़ा सा कमाई का साधन। आप किसी भी संस्थान में जाइए जो अच्छे हैं, आप डिग्री कॉलेज में जाइए, कॉलेज में जाइए, फीस मिलेगी आपको एक एक दो दो लाख रुपए। आप किसी बड़े कोचिंग संस्थान में जाते हैं, वहां देखेंगे आपको बहुत सारा पैसा देना पड़ेगा। क्या ये शिक्षा है? क्या ये गुरु है? नहीं। शिक्षा, शिक्षा जो होती है वो आपके परिश्रम से आती है। किससे आती है? और परिश्रम करना कौन सिखाता है? गुरु सिखाता है। आपको एक वक्तव्य बता रहा हूं मैं, छोटा सा, ज्यादा बड़ा विद्वान मैं नहीं हूं, आपकी तरह छोटा सा ही विद्वान हूं, छोटा सा। महाभारत में जब कर्ण को, प्लीज, कर्ण को जब आवश्यकता थी एक अच्छा गुरु ढूंढने की, तो उस समय द्रोणाचार्य का बहुत बड़ा नाम था, समझ रहे हो? तो उसे वो लेके, कर्ण को जो पिता थे, पिता तो उसके दूसरे थे, लेकिन जिन्होंने उसे पाला पोसा वो उसको लेके गए और द्रोणाचार्य से कहा कि आप मेरे पुत्र को शिक्षा दान दीजिए। तो यहां कर्ण कहता है, अपने पिता से माफी मांगते हुए बोलता है कि शिक्षा दान में नहीं मिलती, शिक्षा दान में नहीं मिलती है, शिक्षा परिश्रम से मिलती है। किससे मिलती है? परिश्रम से। हम आपको जीवन के कुछ उद्देश्य बताएंगे, जो भी आपके उद्देश्य हैं, और उन उद्देश्य में आप कैसे सफल होंगे ये हमारा बताना आ, आ, काम है आपको। लेकिन आपकी सफलता और असफलता इस बात पे निर्भर करती है कि आप कितना परिश्रम करते हैं, उस चीज को सही तरीके से लेते हैं, नहीं लेते। समझ रहे हो? तो मेरा कहने का मतलब यहां पे सारा ये है कि आपके आज अध्यापक दिवस है और जितने भी आपके गुरु हुए हैं, माता से लेकर के अब तक और आगे भी आपके गुरु आ रहे हैं, तो इनका पूरी तरह से आप सम्मान कीजिए और सही गुरु को अपने को पहचानिए। पैसे के दम पर पैसा लेकर के, बहुत सारा पैसा लेकर के आपसे जो पढ़ाया जा रहा है वो आपके गुरु नहीं है।
हमने जो ये कोचिंग संस्थान खोला है, इसमें इतनी फीस रखी है कि जो हमारा काम सुचारू रूप से चल सके, क्योंकि कुछ काम चलाने के लिए कुछ धन की आवश्यकता होती है, होती है नहीं होती है? तो वो बस आपसे हमें चाहिए और इससे ज्यादा हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि हम आपको वो शिक्षा देना चाहते हैं जो दिल्ली के वो कोचिंग संस्थान देना, दे रहे हैं आपको, या बाहर के वो कोचिंग संस्थान दे रहे हैं, मोटा पैसा ले रहे हैं आपसे, और सफलता और असफलता की कोई उनकी गारंटी नहीं है। असफलता की गारंटी तो दे, दे सकते हैं, सफलता की कोई कहीं गारंटी नहीं। जहां दस हजार बच्चे या एक हजार बच्चे या तीन हजार बच्चे एक साथ बैठते हों, आप अपनी सम-, समस्या का समाधान वहां करा सकते हैं? नहीं करा सकते, नहीं करा सकते, क्योंकि हर एक की समस्या पूछी जाएगी तो पूरा दिन उस क्लास में लग जाएगा। तो हमने पूरा विचार, पूरा दिमाग, ये जो आज मैं बात बता रहा हूं, गुरु की जितनी महिमा बता रहा हूं, ये हमने लगाया है पूरा। और हम वो शिक्षा देना चाहते हैं आपको कि आपको एकदम फ्री में सही शिक्षा मिले, जिससे आपके जीवन का विकास हो और आप अपने लक्ष्य में कामयाब बने। यही हमारे TEACHER'S DAY का हमने आज का जो उद्देश्य है वो सीखा है और यही मैं आपको बताने चाह रहा हूं। समझ रहे हैं ना? आप पहचानिए शिक्षक को सही। अगर मैं आपको शिक्षा दे रहा हूं और उसके एवज में बहुत सारा धन आपसे ल-, पिताजी पता है कैसे कैसे कमाते हैं, अपने माँ बाप से पूछा अपने से जाकर के? मम्मी पापा के जो पैसे को आप घर से ला रहे हो और इधर उधर खर्च कर रहे हो, क्या एक बार पूछा है आपने उनसे जाकर के कि ये पैसा आप कैसे कमाते हैं, कितनी कठिनाई होती है कमाने में आपको? नहीं पूछा ना? तो इस पैसे को इस तरीके से बर्बादी मत करो, अपने धन का दुरुपयोग मत करो। मैंने अपने जीवन में बहुत जगह देखा है, आईएएस की जो कोचिंग होती है ढाई लाख से फीस कम नहीं है, आपको बता रहा हूं मैं। एक मिनट बेटा, बात करनी है तो बेटा बराबर चले जाओ। मेरा कहने का मतलब यह है कि ढाई लाख की तो फीस देते हैं बच्चे और पांच हजार रुपए का रेंट का रूम लेते हैं, उसके बाद में छह हजार रुपए पांच हजार रुपए खाने को चाहिए कम से कम, आप वहां रहोगे तो आप ये पूरा चार पांच साल तीन साल का हिसाब लगाइए कितना बैठा हुआ है। और बच्चे आकर के फिर ना तो पढ़ाने वाले अच्छे तरीके से बताते हैं कि उनको कमाने से मतलब है, और बच्चे भी ऐसे हैं कि वो पढ़ते भी ढंग से नहीं है।
फीस भर दी, किराया दे दिया और खर्चा कर दिया। पाँच हज़ार की ज़रूरत है, घर से दस हज़ार मंगाएँगे, उल्टा सीधा खर्च करेंगे। और जीवन में क्या होता है, चार पाँच साल के बाद में जब ये दर्द होता है कि हमने अपना जीवन तबाह कर लिया और हमने बहुत सारी गलतियाँ कर दी, आज हम बहुत ही गलत जगह पे पहुँच चुके हैं, अब संभावना सही होने की नहीं है, तो उसका कोई सॉल्यूशन नहीं रहता। फिर आपका जो कीमती समय है वो निकल चुका है। कोचिंग संस्थान को इस बात से कोई मतलब नहीं है कि दो लाख बच्चे आए हैं यहाँ पर पढ़ने के लिए और उसमें से सिर्फ़ सौ बच्चे कामयाब हुए हैं, वो उनमें से दस की फ़ोटो सड़क पे लगा देगा, ये देखो पहला स्थान, ये देखो दूसरा, और एक फ़ोटो खाली छोड़ देगा, कह देगा आइए आप आपका है। उसको इस बात से कोई मतलब नहीं है कि मुखर्जी नगर में सौ बच्चों ने आत्महत्या की है, क्योंकि वो अपने घर नहीं जाना चाहते कि उसके बाप ने ज़मीन गिरवी रख के पैसा दे के यहाँ दिए पैसा। उनको उसका फ़ोटो नहीं लगाएँगे वो एक भी सड़क पे, वो उसका फ़ोटो नहीं लगा सकते सड़क पे कि देखो ये सुसाइड कर लिया इसने। आप जरा अपने डिसीज़न में सही रहो। अगर सही गुरु होते और सही बातें होती तो वो कभी इस तरीके से नहीं होता, समझ रहे हो ना। उनको सिर्फ़ क्या मतलब है, दस लोग सफल हो गए, उनका प्रचार हो गया और दो लाख का जो बेवकूफ़ बनेगा उसके लिए वो प्रचार कर रहे हैं, लोग भागे भागे जाएँगे, यहाँ सिलेक्शन हो गया, चलो फ़ीस देते हैं। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि आज के परिप्रेक्ष्य में आप गुरु की भावना को और अपने गुरु को पहचानो। समय बदल गया है थोड़ा सा, जो पब्लिक के लाभ के लिए बात करता है लोग उसे पागल समझ लेते हैं और थोड़ा सा उल्टे सीधे कमेंट करता है लोग समझ लेते जादू है इसके पास। जादू कुछ भी नहीं है। मैं आपको अब इस कंपटीशन के दौर में लाना चाहता हूँ कि हकीकत में जी कबीरदास जी बोल गए, वो हमने सुना और हमारे शिक्षकों ने हमने बताया, वो हमने जाना, लेकिन आज के परिप्रेक्ष्य में आप देखिए क्या होता है। ये हटा दूँ जरा पीछे से। हम्म, आप कहाँ पे हैं? एक सेकंड बच्चों, चलो मैं हाथ से लिखता हूं, ठीक है, हाँ ले आओ। देखिए बच्चों, आप कितने लोग तैयारी कर रहे हैं? हाथ उठाओ, सीरियस सुनो। कितने लोग तैयारी कर रहे हैं? तैयारी कर रहे हैं, करना चाहते हैं, सभी है, ठीक है। कितनी जनसंख्या है हिंदुस्तान की? 150। ये रिकॉर्ड छोड़ दो, आप थोड़ा हटा लो, रिकॉर्ड कर।